नमस्कार, वंदे मातरम। मैं बलदेव राजपूत, durg chhattisgarh से। आज हम लोग बात करेंगे एडमिशन के बारे में, मतलब एजुकेशनल ईयर 24-25 में जो फर्स्ट ईयर के जो एडमिशन है, या ये बोल सकते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर के जो एडमिशन है वो कब से चालू होंगे, और जब आप एडमिशन लेने जाएं तो कौन सी ऐसी बातों का ध्यान रखें जिससे आपको एडमिशन लेने के लेते टाइम कोई भी तकलीफ ना आए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखेंगे कि 14 जून 2024 से बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि एडमिशन इस बार स्टार्ट हो जाएगा। एडमिशन अंडर ग्रेजुएट मतलब UG के जो हैं, for example BSc, BA, BCom, BCA, BHSc के एडमिशन फॉर्म मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। ये कुछ जगहों पे ऑनलाइन भी मिलेंगे, कुछ जगहों पे ऑफलाइन भी मिलेंगे। तो आप अपनी फेवरेबल जो यूनिवर्सिटी है उनके हिसाब से एक बार चेक कर लें कि वो ऑनलाइन मोड पर एडमिशन लेते हैं या ऑफलाइन मोड पर। chhattisgarh में बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे हैं जो ऑनलाइन मोड पर भी लेता है और बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जो ऑफलाइन मोड पे लेता है। तो आप जिस कॉलेज में भी एडमिशन लेना चाहते हैं वहां जाकर, या जिस यूनिवर्सिटी के अंदर आप एडमिशन लेना चाहते हैं वहां जाकर एक बार पता कर सकते हैं। तो देखेंगे फर्स्ट ईयर या फर्स्ट सेमेस्टर, क्योंकि इस बार chhattisgarh में या फिर पूरे इंडिया में मैं बोलूं कि फर्स्ट ईयर को जो है अब दो सेमेस्टर में बांट दिया जाएगा, सेमेस्टर वन सेमेस्टर टू। तो आप ये बोल सकते हैं फर्स्ट ईयर का एडमिशन या फर्स्ट सेमेस्टर के एडमिशन के लिए आपको कौन-कौन सी फॉर्मेलिटी जो है वो रिक्वायर्ड होती है। तो देखते हैं फॉर्मेलिटी में टेंथ और ट्वेल्थ का आपका मार्कशीट का फोटोकॉपी आपके पास होना चाहिए। मैं पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि फिफ्थ और एट्थ का भी मार्कशीट की फोटोकॉपी और ओरिजिनल लेके जाएं जब वेरिफिकेशन के लिए जाएं, क्योंकि chhattisgarh के बहुत से कॉलेजेस ऐसे हैं जो फिफ्थ एट्थ का भी मार्कशीट फोटोकॉपी के फॉर्म में मांगते हैं। तो आप जो बेसिकली फॉर्मूला है वो मैं बता रहा हूं आपको कि टेंथ और ट्वेल्थ की आपके पास कॉपी होनी चाहिए, लेकिन आप बैकअप के फॉर्म पे फिफ्थ और एट्थ की भी ले जा सकते हैं। उसके बाद अगर आप ओबीसी, एसटी, एससी या माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट मतलब जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए। उसके साथ डोमिसाइल मतलब निवासी प्रमाण पत्र होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आप chhattisgarh में अगर निवास करते हैं तो आपके पास chhattisgarh निवासी प्रमाण पत्र, राजस्थान या एमपी में रहते हैं तो राजस्थान या मध्य प्रदेश निवासी प्रमाण पत्र की आपको आवश्यकता होगी। इसके बाद आधार कार्ड की कॉपी होनी चाहिए आपके पास। एक चीज याद रखें कि जिस आधार कार्ड को आप दे रहे हैं, मतलब जो आपका आधार कार्ड है वो पर्टिकुलर मोबाइल से लिंक होना चाहिए। कई बार ये होता है कि बहुत सारे बच्चे जब फर्स्ट सेमेस्टर या फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेते हैं तो उनके पास अपना पर्सनल फ़ोन नहीं होता, वो पेरेंट्स के फ़ोन से ही काम चलाते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें कि ऐसे फ़ोन नंबर को कनेक्ट किया हुआ होना चाहिए कि जब उसमें ओटीपी आए तो आप उन्हें बता सको। अगर आपने कोई ऐसा नंबर दिया हुआ है आधार कार्ड में जो अभी बंद हो गया है तो आधार सेंटर जाके सबसे पहले अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर को अपडेट करा लें।
इसके बाद ये सारी चीज़ें जो मैंने एक नंबर से लेके आपको चार नंबर तक जो बताई हैं वो सारी आपको फोटोकॉपी रिक्वायर्ड होगी। वहीं आपको ओरिजिनल क्या-क्या लेके जाना है, तो टीसी मतलब ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, सीसी मतलब कैरेक्टर सर्टिफिकेट और माइग्रेशन मतलब एक जो बोर्ड से हम दूसरे बोर्ड में ट्रांसफ़र करते हैं या एक यूनिवर्सिटी से जब हम दूसरे यूनिवर्सिटी जाते हैं तो माइग्रेशन रिक्वायर्ड होता है। आप लोगों ने नोटिस किया होगा जब आप लोग ट्वेल्थ पास हो जाते हैं तो आपको टीसी, सीसी और माइग्रेशन अपने स्कूल से ही मिलता है। तो आपको टीसी, सीसी और माइग्रेशन की ओरिजिनल कॉपी जो है वो जमा करनी होगी। इसके अलावा आपको एबीसी आईडी बनाना होगा। जो नए गवर्नमेंट रूल हैं उसके तहत जो हायर एजुकेशन है, मतलब जब आप यूजी पीजी जब करते हैं तो उस कंडीशन पे आपको एबीसी आईडी बनाना बहुत ज़रूरी होता है। एबीसी आईडी है क्या? एबीसी आईडी का अगर मैं फुल फॉर्म बोलूं तो इसका मतलब होता है एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट, मतलब एक ऐसा बैंक जिसमें आपके क्रेडिट स्कोर को सेव किया जाता है। जैसे कि आप बैंक में अगर जाते हैं तो अपना पैसा सेव करते हैं, मतलब अपनी संपत्ति को वहां जमा करते हैं। ठीक उसी प्रकार एबीसी आईडी क्या करेगा कि आप फर्स्ट ईयर से लेकर या फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर जब भी आप पूरा यूजी कंप्लीट करेंगे तो आपके जो क्रेडिट स्कोर है, आपका जो परफॉर्मेंस है, उसको रखा जाएगा जो आपको बाद में काम आएगा। तो एक चीज मैं क्लियर कर देता हूं कि एबीसी आईडी बनाना सभी बच्चों को कंपलसरी है। अब कुछ बच्चे पूछेंगे कि सर एबीसी आईडी हम कहां से बनाएं? देखिएगा, जब आप यूट्यूब पे जाएंगे और how to make ABC ID लिखेंगे या हिंदी में एबीसी आईडी कैसे बनाएं तो आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे। आप किसी भी एक वीडियो जो आपको लैंग्वेज प्रेफरेबल लग रही हो उसे आप फॉलो करके आराम से घर में ही मोबाइल से आप एबीसी आईडी बना सकते हैं। अगर आपको ऐसा करने में दिक्कत आ रही है तो आप जो भी कॉलेज या जिस भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेंगे उसके आसपास इंटरनेट कैफे होता ही होता है, जहां वो लोग बच्चों का फॉर्म भरने का काम करते हैं। आप वहां जाके बड़ी आसानी से 50 या 100 रुपए देकर अपनी एबीसी आईडी बना सकते हैं और वहां से अपना पासवर्ड जनरेट करा सकते हैं। तो एबीसी आईडी आप चाहें तो फ़ोन से भी यूट्यूब की सहायता से बना सकते हैं, और अगर आप चाहें तो किसी भी इंटरनेट कैफ़े, कौन से इंटरनेट कैफ़े जो आपके कॉलेज के आसपास हों या जो भी संबंधित व्यक्ति है जो इन इस विषय में जानकारी रखता है, नॉर्मली कैफ़े वालों जो भैया लोग रहते हैं उनको लगभग पता होता है कि कैसे क्या करना है। तो 50 या 100 रुपये देकर आप आराम से अपनी एबीसी आईडी बना सकते हैं। अब आप जब एबीसी आईडी बनाने जाएं तो आप क्या-क्या साथ लेके जाएं, तो सबसे पहले अपना वो आधार कार्ड लेके जाएं जो सही तरीके से मोबाइल से लिंक हो। अगर फिर से मैं रिपीट कर देता हूं, आप आपके अगर आधार कार्ड में अगर मोबाइल लिंक नहीं है या वो नंबर बंद हो गया है तो उसे अपडेट करा लें। दूसरा, पैन कार्ड लेके जाना होता है और टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट लेके जानी होती है। याद रखिएगा, ये सब फोटोकॉपी आप लेके चले जाएं।
इसको आप एबीसी आईडी को ऐसे भी समझ सकते हैं जिस प्रकार डीजी लॉकर में हम अपने ड्राइविंग लाइसेंस, आधार कार्ड, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट्स की जो कॉपी हैं उन्हें, ड्राइविंग लाइसेंस, इन सभी चीज़ों को हम सेव करके रखते हैं। ठीक उसी प्रकार एबीसी आईडी हमारे पूरे एकेडमिक जो करियर है उसे अरेंज तरीके से रखेगा। इसका जो लाभ है आपको आने वाले समय में जो इंटरव्यू वगैरह है उसमें ज़रूर मिलेगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको फर्स्ट ईयर में जब आप एडमिशन लेंगे तो आपको क्या-क्या फॉर्मेलिटी लेके जानी है ये पता चल गया होगा। यूनिवर्सिटी से रिलेटेड अपडेट, फिजिक्स और मैथ्स से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।